नमस्कार मैं विश्णु सर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल विश्णु ATP में हार्दिक स्वाद करता हूँ और आजी क्लास में हम सीखने अबले है ट्रांशेट करना जी हाँ इंग्लिश की कोई भी जो सेंटेंस लिखे में बड़े से बड़े पैराग्राफ है यही उसका नियम है और इसका नियम कुछ नियम यह है कि आपको मीनिंग पता है और आपको पहले ही बता है तो आपको मीनिंग याद होना चाही मेंनग कैसे आद होगा आप जो भी आइमप, आइमप, मोच मोच जो हमें से यूज़ करते हैं उस परकार के word ले लिजिए, सब्द ले लिजिए इंग्लिस के और उसे notepad पे आप लिख लिजिए copy पे लिख लिजिए और Google से या फिर कहीं भी आप dictionary वगरा में meaning आपको उसका, आपको मान के चलिए माली जी उसका आपको spelling याद नहीं होता है लेकिन आपको ये तो पता चलिएगा कि हाँ इसे क्या कहते हैं, माली जी आपको country का spelling याद नहीं हो रहा है लेकिन आपको पता है country का मतलब देश होता है तो आप आसानी से इसे क्या कर सकते हैं English में जो भी लिखा हुआ है उसे आप समझ सकते हैं उसका आप Hindi में उच्चारण कर सकते हैं मतलब हिंदी में उसका translate आप कर सकते हैं तो यदि यह कहीं पर भी English में ऐसा लिखा हुआ है आप चाहाए दूसरे देश में हो meaning यहाँ पर पता है आप इसका meaning जो जो नहीं पता हो तो मैं बताने वाला हूँ तेकिन आप meaning याद कर लेंगे मान के चलिए वो जो भी words है सभी का meaning आपको पता होना चाहिए अब देखते हैं आपको मान के चलते हैं याप पर meaning आपको पता है लार्जेस्ट कंट्री इन दा वर्ड इट इस अल्सों कॉल भारत एंड हिंदुस्तान तो इस प्रकार से देखिए आप यह जो सेंटेंस लिखा हुआ है मतलब यह जो पैरग्राफ लिखा हुआ है और इसमें कम से माने चलिए चार-पांस सेंटेंस लिखा हुआ है वाक के लि देखिए इंडिया यहां पर फूलिश्ट लगाई यहां यहां पर यह कंप्रीट हो रहा है अब देखते हैं इंडिया इस माई कंट्री तो पहले यह एक लाइन हो गया तो इंडिया याने भारत इस याने है माई याने मेरा या मेरी कंट्री याने देश तो इसे आपको क्य इंडिया है मेरा देश तुँ इसे जाहीं कैसे लिएप्स मेरा देश है। में यहां पे लिखेंगे भारत मेरा देश भारत है, आप कुछ भी लिख सकते हैं, मतलब वही है। तो हमने जैसे लिखा भारत मेरा देश है। यह हो गया पहला लाइन आपका यहां तक के लगबग कप्लिट हो गया उसके बाद देखे एंड याने और तो आपने लिख दिया और अब एक बार इस लाइन को पढ़ लिजे उसका मन महीं आपसे बन जागा देखिए उसका लाइन को पढ़ लिजे आई एम प्राउड आई एम याने मैं याने मुझे आई एम लिखाव है तो मुझे प्राउड प्राउड याने होता है गर्व होना मुझे गर्व है, मुझे गर्व है, प्रावड यान होता है, गर्व होना, to be, be यान होता है, बनकर या होकर, है ना, तो to be होकर, क्या होकर, n, n याने एक मैंने बता है, a याने भी एक होता है, n याने भी एक होता है, लेकिन a कहां पर लगता है, n कहां पर लगता है, मैंने उस एक इंडियन इंडियन याने होता है भारती है जैसे इंडिया याने हो गया भारत लेकिन इंडियन लग गया एन इंडियन याने वहां कर रहने वाला तो भारती है वैसी मालेजी कोई अमेरिका अमेरिकन तो हो जाएगा अमेरिकन याने की अमेरिका पर रहने वाला तो अमेरि है या मुझे गरवा एक भारती होका तो देखें दोनों का मीनिंग वही है आप लेकिन आपको समझ आ गया बोलना क्या चाता है तो देखें यहाँ पर क्या हो गया भारत मेरा देश है और मुझे भारती या फिर यहाँ पर एक भारती है क्योंकि N लिखा हुआ है देखिए आपर N लिखा हुआ है तो मुझे एक भारती होने का या होने पर गर्व है देखिए आपने क्या किया उसका मोटा मोटा मीनिंग आपको पता चल गया अप उसे अच्छे से क्रम में जमा दीजे, लैन से जमा दीजे क्योंकि ये CDC पाता है, आप वो अच्छे से जमा कर सकते हैं बिल्कुल वैसे ही है, ये आगे बीचे लिखा हुआ है English में लेकिन आप उसको क्रम में जमा सकते हैं की आपको समझ आ गया बोलना क्या चाहता है उसे फिर आप समझ जाएंगे जैसे कि मैंने यहां पर कहा यह वाला कब्रेंट हो गया आगे देखते फिर आपके समझ आगा सभड़ा इसाल व्रिहरत बहुत बढ़ा क्या है वेस्च कंट्री याने की बहुत बढ़ा बहुत विसाल देस है, तो यहां तक आपको समझ आ गया, it is a west country, यहां एक विसाल देस है, तो देखिए आपको यहां पर समझ आ गया, क्योंकि इसका आपको it का मतलब पता है, इसका पता है, एक का पता है, west का मैंने बता दिया, नहीं पता था, तो आप Google में सर्च कर सकते हैं मैंने बता है, जैसे आपको नहीं पता है, तो आप क्या करेंगे, उसके नीचे अंडरलाइट कर देंगे, कि मुझे यह वाला word का meaning नहीं पता है, आप इसे लिख लिजिए, उसके बाद आप Google में जाके सर्च कीजिए, उसका चार्ण कैसे करते हैं, वो भी Google बता देता है, और उसका मतलब क्या है, वो भी बता देगा, तो जैसे मैंने का यह हो गया आपका, वैस्ट, तो यह हो गया हमने यहाँ पर लिख दिया, यह हो गया वैस्ट, वैस्ट का मतलब हो गया विशाल, इस प्रकार से आप क्या करेंगे, अपने copy में note करते हैंगे, जो hard meaning है, जिसका hard word जो आपको लग रहा है, आपको याद नहीं है, उससे आप note पर में लिखते हैंगे, यह पर paragraph के नीचे यह आप ऐसे pencil में लिख सकते हैं, ताकि दुबारा जब आप पढ़ें तो आपको समझ आएगा, इसका meaning क्या होता है, तो यह आपको समझ आएगा, एक विशाल देश तो गया, यह एक विशाल देश है, तो देखी यह वाला भी आपका बन गया, यह एक विशाल देश है, आप देखे, उसकार क्या पर end, फिर आगया end याने, और, तो हम लिखा और, विशाल देश है, और, और क्या बोल रहा है, इसके बारे में, इट रैंग, इट रैंग, रैंग क्या ने होता है, जो हम क्रम बनाते है, पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, इस प्रकार से रैंग, कौन से नंबर में है, तो रैंग होता है नंबर, तो क्रम होता है, नीचे उपर तो एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, इस It ranks as the 7th largest 7th largest 7th याने हो गया 7वा 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th तो इस प्रकार से चलता है 8, 9, 10 तो यह 8, 9, 10 इस प्रकार से तो 7th याने हो गया 7वा Largest Largest याने होता है बड़ा Largest याने बड़ा Country Country याने आपको पता है देश In the world In याने में The word याने दुनिया में तो क्या हो कि देखे इन दा वार्ड याने दुनिया में तो यहाँ पर आपको मीनिंग पता चल गया क्या क्या मीनिंग होगा यहाँ पर 7th largest याने सात्वा सबसे बड़ा Country याने देश In the world याने दुनिया में तो आपको यहाँ पर देखें motorport आपको meaning से पता चलिया, आप इसे जमाकर लिख सकते हैं, कि दुनिया में ये साथवा अब लग方नल में सबसे बड़ा देश है या फिर साथवा सबसे बड़ा देश है दुनिया में, तो इसे आप सही कैसे कर सकते हैं? और दुनिया में ये सात्वां सबसे बड़ा देश है देखें ये वाला विलाइन आपका कम्लीट हो गया अब देखें यहां तक कम्लीट हो गया आपका वर्ड अब फिर लिखाया देखें फिर उसे पढ़िए 80s तो इतने बार हमने 80s पढ़ा आप समझगे ये है 80s का मतलब ये है क्या है दस सेकन्ड मौश सेक नこれは ज्याने होता है दूसरा मैंने बता फर्स सेकन्ड सेकन याने दूसरा ये क्या है सेकन्ड मोश्ट मोश्ट पॉपुलिटेट second याने दूसरा most populated most याने होता है ज्यादा most याने जैसे most याने मैंने बताया था ज्यादा populated populated याने यहाँ पर पोपुलेशन population जनसंख्या तो यह सबसे ज्यादा जनसंख्या कौन से नंबर का second दूसरे नंबर का सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला country in the world फिर वही जैसे हम नें पताया था उपर जैसे लिखा हुआ था country in the world याने विश्वमे in the world याने विश्वमे दुनिया में दुनिया में क्या देश है second most populated याने दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है तो देखे बन गया दुनिया में ये दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है तो देखे इस प्रकार से आपको बनाना है कोई बड़ी बात नहीं है आपको meaning पता होगा आप आसानी से जमा सकते हैं ये वाला भी बन गया आपका फिर उसके बाद जो लिखा हूँ है सेम वैसे ही दुनिया में ये है ना तो it is a second most populated याने दूसरा सबसे दूसरा second याने दूसरा most याने सबसे याने ज्यादा most याने दूसरा सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला और उसके बाद लिखा हूँ है यहाँ पर लिखा हूँ है जनसंख्या वाला याने देश है यह हो गया आपका फिर देखिए it is also it is याने फिर मैंने पता इट इस यह या इसे also also याने इसे भी और भी क्या भी देखिए called याने होता है पुकारना या बोलना इसे और क्या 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 कहते है भारत and हिंदुस्तान इसे भारत और हिंदुस्तान कहकर भी also याने भी तो इसे भारत और हिंदुस्तान कहकर भी पुकारा जाता है called याने पुकारना या बोलना तो इसे क्या क्या जाता है भारत या हिंदुस्तान भी कहा जाता है It is इसे भारत और हिंदुस्तान And याने और इसे भारत और हिंदुस्तान Called याने बोला जाता है या पुकारा जाता है बोला जाता है इसे भारत और हिंदुस्तान भी कहा जाता है यहाँ पर आपने देखा हमने लिखा हुआ है it is also called याने इसे और क्या कहा जाता है भारत and हिंदुस्तान याने इसे भारत और हिंदुस्तान भी कहा जाता है इसे भारत और हिंदुस्तान भी कहा जाता है तो देखिए ये वाला पूरा परग्राफ है complete हो गया एक एक लाइन का meaning तूरंत देखते हैं And I am proud to be an Indian. और मुझे भारती होने पर गर्व है. एक भारती होने में एनियाने एक. मुझे एक भारती होने पर गर्व है. प्रावड याने गर्व होना. उसके बाद लिखा है, It is a West Country. यह West Country आने होगा. यह एक विसाल देश है. तो अब मैं लिखा है, यह एक विशाल देश है, यह भी complete हो गया, फिर लिख हो है end, end का और, और, it ranks, है ना, it's ranked as the 7th largest country, 7th largest, यह सात्वा सबसे बड़ा देश है, किसे कहां सबसे बड़ा देश है, in the world, दुनिया में, यह दुनिया में सबसे, यह दुनिया में सात्वा सबसे बड़ा देश है, तो it is the second most populated country in the world, in the world, दुनिया में, दुनिया में क्या है, it is the second most populated, यहाने दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला, most populated, populated, polluted नहीं है, polluted का मतलब होता है, प्रदूसन वाला, polluted अलग होता है, populated अलग होता है, तो यह लिखा हुआ, it is the second most populated, यहाने दूसरा सबसे वाला देस है कहा देस है इन शन संखिया वाला देस है कहा डेस से और नुम भी कहा जाता है बारत और हिंदू स्थानद भी कहा जाता है कॹो आ अपिसे बहुत है यह कैसे अप ट्राइट करके देखिए, बिल्कुल इसी प्रकार का जो उसका ट्राइट करके देगा, ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही देगा, लेकर से मीनिंग क्या है, आपको पता चल गया है, यदि आप इस प्रकार का परग्राफ पढ़ते हैं, और उससे आप समझ जाते हैं, तो इससे मीनिंग पता होना चाहिए, और आमप, आमप, जो मीनिंग होता है, मैं हमेशा को कम्यूटी टैम में देते ही रहता हूँ, तो बताएंगे आज की क्लास कैसे लगी, आपको पसंद आए कि नहीं, जरूर कमेंट करेंगे, ताकि मैं समझ सकू कि आपको क्लास कैसी लगती है, और यदि थोड़ी भी आप इसको फायदा हुआ हो आपको, तो लाइक जरूर करें, सेर करें, यदि आप चैनल पर नए है, तो सब्सक्राइब करना न भूलें, बगल के बेल आइकन को जरूर दबाएं, आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद,